Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand Police के पास पेंडिंग है सैंतालीस हजार मामले। राज्य के विभिन्न जिलों में पुलिस के पास बीस हजार छः सौ तिरपन वारंट, बावन सौ उनचास कुर्की और सैंतालीस हजार एक सौ सत्रह केस अनुसंधान के लिए लंबित रह गए हैं। इसकी पुष्टि पुलिस मुख्यालय द्वारा विभिन्न जिलों से इकतीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक लंबित वारंट और कुर्की को लेकर प्राप्त ताज़ा आंकड़े से होती है। बता दें, पूरे राज्य में सबसे खराब हाल रांची जिले का है। राज्य के विभिन्न जिलों में पुलिस के पास एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक बाईस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस वारंट और उनसठ सौ साठ कुर्की वारंट तामील के लिए लंबित थे। वहीं बीस हज़ार छः सौ बावन वारंट और बावन सौ उनचास कुर्की तालीम के लिए लंबित रह गए। आकांक्षा चालीस और इंदिरा गांधी बालिका विद्यालय का रिजल्ट जारी। जैक द्वारा ली गई परीक्षाओं का रिजल्ट जारी करने का रास्ता साफ हो गया है। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने जैक सचिव को रिजल्ट जारी करने के लिए अधिकृत कर दिया है। विभाग का पत्र प्राप्त होने के बाद जैक ने मंगलवार को आकांक्षा चालीस, इंदिरा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय एवं नेतरहाट आवासीय विद्यालय की तर्ज पर संचालित विद्यालयों के प्रवेश पत्र का रिजल्ट जारी किया है। बता दें, आकांक्षा चालीस में इंजीनियरिंग के एक सौ बयासी और मेडिकल के एक सौ नवासी विद्यार्थियों का नामांकन की अनुशंसा की गई। जैक द्वारा जारी रिजल्ट के अनुसार समान वर्ग के विद्यार्थियों का कट ऑफ मार्क्स पैंसठ, बी सी वन व बी सी टू का साठ एवं अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति विद्यार्थियों का कट ऑफ मार्क्स पचपन फीसदी रहा। झारखंड के आवासीय विद्यालयों में अब होगी नौवीं और दसवीं की भी पढ़ाई। रांची समग्र शिक्षा अभियान के तहत संचालित समर्थ विद्यालय का नाम अब नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालय होगा। बता दें, झारखंड शिक्षा परियोजना कार्यकारिणी की मंगलवार को हुई बैठक में इसे स्वीकृति दी गई। केंद्र सरकार की ओर से विद्यालय का नाम बदलने का निर्णय लिया गया था। बता दें, इन विद्यालयों में वर्तमान में कक्षा आठ तक पढ़ाई होती है। बैठक में पूर्व से संचालित बीस विद्यालयों में कक्षा नौ व दस की पढ़ाई शुरू करने के प्रस्ताव पर विचार किया गया। बैठक में पढ़ाई शुरू करने की सहमति देते हुए इसे केंद्र सरकार को भेजने का निर्णय लिया गया। वैष्णो देवी के लिए रांची से 12 दिसंबर को चलेगी विशेष ट्रेन। रांची स्टेशन से 12 दिसंबर को विशेष ट्रेन से वैष्णो देवी उत्तर भारत दर्शन यात्रा शुरू होगी। बता दें, 20 दिसंबर को यात्रा का समापन होगा। Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited द्वारा कराए जा रहे उत्तर भारत दर्शन में आठ रात व नौ दिन की यात्रा होगी। बता दें, इसमें शामिल होने से पूर्व सभी तीर्थयात्रियों को वैक्सीन की दोनों डोज लेना अनिवार्य होगा।
झारखंड के स्कूलों का बढ़ेगा शैक्षणिक सत्र। राज्य के सरकारी स्कूलों में शैक्षणिक सत्र आगे किया जाएगा। बता दें, कोविड नाइन्टीन के कारण विद्यालय के बंद रहने से बच्चों की पढ़ाई को हुए नुकसान की भरपाई के लिए वर्ष 2024 तक राज्य में शैक्षणिक सत्र को आगे बढ़ाए जाएंगे। इसकी शुरुआत इस वर्ष से की जाएगी। बता दें, स्कूलों में शैक्षणिक सत्र एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक संचालित होता है, लेकिन अगले तीन साल तक सत्र के समापन होने की तिथि बदलाव किया जाएगा। वर्ष 2021-22 का सत्र इकतीस मार्च को समाप्त नहीं होगा। अब सत्र 30 जून तक चलेगा। छठी जेपीएससी की मेरिट लिस्ट रद्द करने के खिलाफ अपील पर सुनवाई 20 को। छठी जेपीएससी की मेरिट लिस्ट को रद्द करने के खिलाफ दाखिल अपील याचिका पर अब 20 अक्टूबर को सुनवाई होगी। बता दें, चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में मंगलवार को यह मामला सुनवाई के लिए सूचीबद्ध था, लेकिन अदालत के नहीं बैठने के कारण मामले में सुनवाई टल गई। अब इस पर 20 अक्टूबर को सुनवाई होगी। दरअसल एकल पीठ ने छठी जेपीएससी की मेरिट लिस्ट को यह कहते हुए रद्द कर दिया था कि कुल प्राप्तांक में पेपर वन के अंक को नहीं जोड़ा जा सकता है, क्योंकि इस पेपर में सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स लाना था। रांची बार एसोसिएशन के अध्यक्ष SP Agarwal. Ranchi civil court bar association चुनाव का परिणाम आ गया है। बता दें, शंभू प्रसाद अग्रवाल एक बार फिर से अध्यक्ष बन गए हैं। वहीं उपाध्यक्ष पद पर बीके राय विजयी हुए हैं। वहीं संजय कुमार विद्रोही सचिव बने हैं। बता दें, मुकेश केसरी कोषाध्यक्ष, दीनदयाल सिंह उप कोषाध्यक्ष, वहीं पवन रंजन खत्री प्रशासनिक अधिकारी और प्रदीप कुमार चौरसिया लाइब्रेरी सचिव चुने गए हैं। सिविल कोर्ट के न्यू बार भवन में देर रात काउंसलिंग होती रही। सुबह परिणाम आने के बाद जश्न का दौर शुरू हो गया। राज्य व केंद्र के बीच विवादित मुद्दे सुलझाएगा नीति आयोग। झारखंड और केंद्र सरकार के बीच विवादित मुद्दों को सुलझाने की कवायद तेज हो गई है। बता दें, नीति आयोग ने इसमें पहल की है। नीति आयोग की टीम ने बीते 15 सितंबर को राज्य का दौरा किया था। इस दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन संगठन बैठक में कई बिंदुओं पर राज्य सरकार की आपत्तियों से नीति आयोग को अवगत कराया था। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने आयोग के अधिकारियों से कहा था कि झारखंड को केंद्र से उसका हक मिलना चाहिए। बता दें, दामोदर घाटी निगम का बकाया विवाद, कोयले खनन मदद में रॉयल्टी, जीएसटी का मुआवजा सहित ऐसे कई बिंदु हैं जिस पर झारखंड की केंद्र से अपेक्षाएं हैं। बच्चों की सीखने की क्षमता के आकलन को लेकर 12 नवंबर को सर्वे। सरकारी स्कूलों, सहायता प्राप्त तथा मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों की सीखने की क्षमता के आकलन के लिए नेशनल अचीवमेंट सर्वे 12 नवंबर को आयोजित होगा। बता दें, पहली बार इस सर्वे के तहत आकलन परीक्षा केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा ली जाएगी। राज्य सरकार ने इस परीक्षा को लेकर तैयारी तेज कर दी है। बता दें, नेशनल अचीवमेंट सर्वे के तहत होने वाली परीक्षा में कक्षा तीसरी, पाँचवीं, आठवीं तथा दसवीं के विद्यार्थी शामिल होंगे। यह सर्वेक्षण राज्य के पैंतीस सौ सात स्कूलों में होगा। इसके लिए प्रत्येक जिले से डेढ़ सौ से एक सौ पचहत्तर स्कूलों का चयन किया गया है।
रांची में नई जल नीति। रांची नगर निगम ने झारखंड नगर पालिका जल कार्य, जल अधिभार एवं जल संयोजन नियमावली 2020 को लागू कर दिया है। बता दें, अब राजधानी में सभी को मुफ्त जल कनेक्शन मिलेगा। यही नहीं, जल संयोजन में लगने वाले पाइप, वाटर मीटर, फेरूल और फिटिंग के अन्य सामान भी एजेंसी अपने पास से ही लगा रही है। बता दें, उपभोक्ता से इनका कोई भी शुल्क नहीं लिया जा रहा है। जल कनेक्शन देने का काम जुड़को कर रही है। इसे लेकर नगर आयुक्त मुकेश कुमार ने पत्र जारी कर दिया है। दुर्गा पूजा में सादे लिबाज में तैनात रहेंगे महिला पुरुष बल। दुर्गा पूजा के दौरान सुरक्षा व्यवस्था को लेकर रांची पुलिस सतर्क है। बता दें, शहरी के साथ ग्रामीण इलाकों में सुरक्षा के विशेष इंतजाम होंगे। पूजा के दौरान मारपीट, छिनतई के साथ चोरी की घटनाओं पर रोक लगाना प्राथमिकता होगी। इसको लेकर ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने एरिया के डीएसपी और थानेदार को विशेष दिशा निर्देश दिए हैं। बता दें, दुर्गा पूजा समितियों से अपने अपने पूजा पंडालों में सीसीटीवी कैमरे लगाने की अपील की गई है। वहीं महिलाओं के साथ किसी भी प्रकार की बदतमीजी न हो, इसको लेकर सभी पूजा पंडालों में महिला और पुरुष बलों की तैनाती होगी। कुछ जवान सादे लिबाज में जबकि अन्य वर्दी में विधि व्यवस्था में सहयोग करेंगे। मुख्यमंत्री हेमंत ने राज्य के उन्नीस जिलों में कई स्वास्थ्य सेवाओं का किया शुभारंभ। रिम्स में बुधवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने राज्य के उन्नीस जिलों के अस्पताल सहित रिम्स में नई स्वास्थ्य सेवाओं का शुभारंभ किया। बता दें, इसमें उन्नीस जिलों में सत्ताईस पीएसए ऑक्सीजन प्लांट सहित रिम्स के नए ट्रामा सेंटर में सेंट्रल लैब का उद्घाटन किया। यही रेडियोलॉजी जांच के लिए advance CT scan machine, PSA plant और कोविड जांच के लिए कोबास मशीन का भी उद्घाटन किया। बता दें, इससे पहले उन्होंने सदर अस्पताल में पीएसए ऑक्सीजन प्लांट का उद्घाटन करने पहुंचे थे। वहीं दुमका मेडिकल कॉलेज में भी कोबास मशीन का उद्घाटन किया गया। नक्सली संगठन ने की पोस्टरबाजी। चान्हो थाना क्षेत्र के हर्रा गांव के रहने वाले रामपाल सिंह के घर के बाहर कुछ लोगों ने मंगलवार की रात नक्सली संगठन तृतीय प्रस्तुति कमेटी के नाम पर पोस्टरबाजी की और गोलियां चलाई। बता दें, पोस्टर को देखने से ऐसा लगता है कि इसे लेवी वसूलने के लिए धमकी देने के उद्देश्य से जारी किया गया है। गांव के लोगों से सूचना मिलने पर पुलिस ने पहुंचकर घटनास्थल का जायजा लिया। घटनास्थल से पुलिस ने गोली का खाली खोखा बरामद भी किया है। झारखंड की वजह से बंगाल में बाढ़, मदद करे केंद्र सरकार, ममता बनर्जी। झारखंड की वजह से पश्चिम बंगाल में बाढ़ आ रही है, यह मानना है बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का। बता दें, अब ममता बनर्जी ने केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार को खत लिखकर उनसे इस मामले में मदद मांगी है। मंगलवार को यह चिट्ठी पीएम मोदी को भेजी गई है। बता दें, चार पन्नों की इस चिट्ठी में ममता बनर्जी ने लिखा है कि बाढ़ मानव निर्मित है और झारखंड के डैम और बैराज से निकलने वाली पानी पर अनियंत्रण और अप्रभावकारी रणनीति की वजह से बाढ़ आ रही है। ममता बनर्जी ने केंद्र सरकार से मांग की है कि वो इस समस्या का पूर्णकालिक समाधान करे।
राज्य के हाई और प्लस टू स्कूलों में बदलेगी मूल्यांकन की प्रक्रिया। राज्य की हाई और प्लस टू स्कूलों के छात्रों के मानसिक मूल्यांकन की प्रक्रिया बदली जा रही है। बता दें, अब मूल्यांकन पूरी तरह बोर्ड परीक्षा की तर्ज पर होगा। इससे छात्र छात्राओं के लिए बोर्ड परीक्षा की तैयारी में सहूलियत होगी। मूल्यांकन में पूछे जाने वाले प्रश्न और उनके अंक बोर्ड परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों के आधार पर ही होंगे। इसमें वस्तुनिष्ठ, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न शामिल होंगे। बता दें, स्कूलों में प्रश्नों को भेजने की प्रक्रिया इसी सप्ताह से शुरू हो जाएगी। मूल्यांकन में यह नई व्यवस्था नौवीं से बारहवीं कक्षा तक के लिए छात्र छात्राओं के लिए की गई है। इसमें हर विषय के 40-40 अंक के प्रश्न रखे गए हैं। वहीं 10-10 अंक इंटरनल असेसमेंट के लिए निर्धारित किए गए हैं। बता दें, स्कूलों में बच्चों को या तो प्रश्न बता दिया जाएगा या प्रश्न पत्र उपलब्ध कर दिया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप प्रतिदिन शाम पाँच बजे इस वीडियो को देखना ना भूलें। Thank you.